सब कुछ करके देख लिया, कुछ भी काम नहीं आ रहा, खबरों में तो बने रहना है, तो क्या करना चाहिए भाई? Shehnaaz का नाम लेना चाहिए, Shehnaaz के नाम पर बहुत सारे ट्वीट्स कर देने चाहिए और फैंडम वॉर को न्योता दे देना चाहिए। बहुत सारी बातें ऐसी ही हो रही है करण कुंद्रा की वजह से। क्या कुछ खास हो रहा है बताएंगे पूरी बात आपको अपनी इस रिपोर्ट में, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। लेकिन उससे पहले आप चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। क्या चल रहा है भाई सोशल मीडिया पर, क्या देख रहे हैं आप सोशल मीडिया पर? सिर्फ Shehnaaz ही Shehnaaz देख रहे हैं, उन्हीं के पिक्चर्स, उन्हीं के वीडियोस देख रहे हैं। और किस मूवी के लिए? Thank you for coming movie के लिए। ये मूवी पहुंच चुकी है टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में, जहां से बहुत सारे पिक्चर्स सामने आ रहे हैं। और इस बात से लग रही है कुछ लोगों को बहुत ज्यादा मिर्ची। करण कुंद्रा भाई वो भी तो इस मूवी का हिस्सा है, लेकिन उनकी कहीं कोई चर्चा नहीं है, कहीं कोई भी चर्चा नहीं है, कोई आर्टिकल नहीं है। ऐसे में क्या किया जाए भाई? लिपटा लिपटी करके देख ली, सब कुछ करके देख लिया, मीडिया के सामने प्यार मोहब्बत करके देख लिया, फिर भी चर्चाओं का विषय नहीं बन पाए, सोशल मीडिया पर छा नहीं पाए। तो अब क्या करना चाहिए? अब Shehnaaz का नाम लेना चाहिए। जी हाँ गाइस, इन्हें भी फुटेज चाहिए Shehnaaz के नाम से, और सोशल मीडिया पर यही सब कुछ चल रहा है। ये तो आप जानते ही हैं कि टोरंटो में इस मूवी को रिलीज किया गया है। भाई प्रीमियर था तो बहुत सारे लोगों ने इस मूवी को देखा है और अब क्लिप्स वायरल हो रही है, जहां पर बहुत सारे लोग तारीफ करते आ, नजर आ रहे हैं करण कुंद्रा की। मतलब कहीं भी कोई नेगेटिविटी थी ही नहीं। लेकिन हाँ, लोगों को तो करनी है ना, क्योंकि उनका नाम कहीं आगे नहीं बढ़ रहा है, तो किसी बहाने तो सोशल मीडिया पर छाना है। तो बस उन्होंने Shehnaaz के साथ करण कुंद्रा का नाम जोड़ना स्टार्ट कर दिया। यहाँ पर एक क्लिप ऐसी सामने आई है कि मूवी में करण कुंद्रा बने Shehnaaz के Boyfriend. फिर क्या था, बस इसी बात को मुद्दा बना दिया गया। इनके फैंस का कहना है कि ये Shehnaaz के साथ कैसे आ सकते हैं, इन्हें तो तेजस्वी के साथ ही आना था, उन्हीं के Boyfriend बनकर आना था, ये तो किसी और के साथ काम ही नहीं कर सकते। इस तरह की बातें सोशल मीडिया पर होने लगी और Shehnaaz को ट्रोल किया जाने लगा। इनके फैंस का कहना है कि करण कुंद्रा को ही पूरी एक्टिंग आती है, सारे एक्सप्रेशंस तो वही कर सकते हैं, Shehnaaz तो कुछ करती नहीं है, Shehnaaz को तो एक्टिंग नहीं आती, सिर्फ नाम की वजह से उन्हें ले लिया जाता है, फैंस की वजह से ले लिया जाता है और न जाने क्या क्या। अरे भाई, करण कुंद्रा अगर टोरंटो तक नहीं पहुंचे या उनका नाम इतना ज्यादा नहीं लिया जा रहा तो अब उनके नाम पे ट्वीट्स कीजिए ना, Shehnaaz को बीच में लाने की जरूरत क्या है। लेकिन Shehnaaz को बीच में लाएंगे नहीं तो फैंडम वॉर कैसे होगी, और फैंडम वॉर ही तो इन्हें कराना है। और अगर Shehnaaz को ट्रोल करेंगे तो फैंस चुप तो नहीं रह सकते ना, फैंस जा जाकर उन्हें करारा जवाब जरूर दे रहे हैं, क्योंकि वो लोग बहुत गलत बातें कर रहे हैं जो कि नहीं करनी चाहिए। और जब Shehnaaz के प्रोजेक्ट आते हैं ना तो इस तरह की चीज़ें बहुत ज़्यादा होने लगती है ताकि फैंस का ध्यान नेगेटिविटी की तरफ जाए। लेकिन हाँ, हम तो यही कहेंगे कि चाहे कोई कुछ भी कहता रहे यार, अपना फोकस Shehnaaz की तरफ रखो, क्योंकि बहती गंगा में सभी हाथ धोना चाहते हैं। जब देखते हैं कि नेगेटिविटी एक तरफ से हो रही है तो बहुत दूसरे दूसरे फैंडम भी आ जाते हैं और नेगेटिविटी में लग जाते हैं, और ये एक चाल भी हो सकती है।
नाम karan kundra का ले रहे हैं, लेकिन इसके पीछे किसके फैंस हैं और क्या गंदगी फैला रहे हैं ये तो भाई कोई समझ ही नहीं सकता, क्योंकि ये चीज़ें बहुत ही ज़्यादा हो रही है। पहले karan kundra के फैंस आए और उनके पीछे पीछे बाकी फैंडम भी आ गए और shehnaaz को ट्रोल करने लगे, क्योंकि भाई उनका इतना नाम हो रहा है तो इन्हें तो नेगेटिविटी करनी है ना। तो बस आप समझ जाइए कि आपको क्या करना है। किसी भी नेगेटिविटी की तरफ ध्यान ना खींचते हुए सिर्फ अपने आप को पॉजिटिव रखना है और shehnaaz को हमेशा ही सपोर्ट करना है, क्योंकि ऐसी चीज़ें तो होती ही रहेगी। आपका क्या है कहना, comment में आकर हमें ज़रूर बताइए। video को लाइक और शेयर कीजिए।